हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका एक बार फिर से आपके चैनल बी ऑलराउंडर पे। तो आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं एक स्प्रे गन को। ये स्प्रे गन मैंने अमेज़न से ऑर्डर करी थी और इसकी कॉस्ट जो है मुझे लगभग अट्ठारह सौ पचास रुपये के लगभग पड़ी है। वैसे तो जो स्प्रे गन है वो काफ़ी ब्रांड्स में आती हैं और काफ़ी इसकी वाइड वैरायटी है, लेकिन वो ज़्यादातर चाइनीज़ होती हैं। है तो ये भी चाइनीज़, लेकिन एक चाइनीज़ में भी एक अच्छी कंपनी देखना पड़ती है जो कि आपका एक रिलायबल ब्रांड नेम हो। तो ये जो है मैंने इंक को जो कंपनी है उसकी ऑर्डर करी है। तो इंक को जो ब्रांड है वो काफ़ी एक वेल नोन ब्रांड है और इसके काफ़ी वाइड रेंज है प्रोडक्ट्स की, तो इसीलिए मैंने इसे ऑर्डर करा था। तो इसकी जो पैकिंग है हम उस पैकिंग को जल्दी से खोल लेते हैं और आप लोगों में से जब तक जो लोग चैनल पे नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकन है उसे दबा दें ताकि इसी तरह के और भी जो वीडियोस हैं मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और ये हमारा फ़िलहाल जो है unboxing का वीडियो है, इसके बाद हम इसका रिव्यू करेंगे ये किस तरह से प्रोडक्ट वैल्यूएबल है या नहीं है। और इसके बाद हम इसका एक टीयर डाउन जो वीडियो मैं हर प्रोडक्ट का अपने करता हूँ उसका टीयर डाउन भी करेंगे और देखेंगे इसमें किस तरह के जो पार्ट्स हैं वो यूज़ करे गए हैं। तो इसकी जो पैकिंग है वो हमने खोल ली है। अब हम इसकी जो ओवरव्यू है वो देख लेते हैं, इस पर क्या-क्या दिया हुआ है। तो बॉक्स को ओपन करने से पहले इसके जो हम स्पेसिफिकेशंस हैं वो देखते हैं। ये लगभग साढ़े चार सौ वाट की मोटर इसमें दी हुई है और तीन सौ अस्सी एम एल पर मिनट के हिसाब से ये स्प्रे करती है। और इसके कुछ और स्पेसिफिकेशंस लिखे हुए हैं जो कि इतने ज़रूरी नहीं हैं। और इसके साइड में एक विस्कोसिटी कप जो होता है वो दिया हुआ है, एक निडल का दिया है इसे नोज़ल साफ़ करने के लिए, और दूसरी साइड में भी यही है। और इसका जो मोटर है वो साढ़े चार सौ वाट का है जो कि मेरे ख़्याल से इसके लिए एनफ है। लेकिन फिर भी हम इसके अंदर देखेंगे जब हम इसका टीयर डाउन करेंगे कि वो मोटर वाकई साढ़े चार सौ वाट का है या फिर जैसे मैंने बर्गमैन का जो हमने टीयर डाउन करा था वैक्यूम क्लीनर का उसकी तरह है कि उसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा थी और एक वेल नोन कंपनी थी, लेकिन उसके अंदर जो मोटर जो लगाई गई थी वो फाइव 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 मोटर थी जो कि उस प्राइस रेंज को मैच नहीं करती थी। तो इसको भी हम देखेंगे बाद में। फ़िलहाल हम इसको बॉक्स को खोल के इसके प्रोडक्ट को बाहर निकालते हैं। तो बॉक्स के अंदर ये मेन यूनिट हमारी स्प्रे गन की है और इसके साथ एक यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। तो जल्दी से हम इस यूज़र मैनुअल को भी देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस बताई गई हैं। वैसे तो ज़्यादातर यूज़र मैनुअल बेकार ही होते हैं, उसमें कुछ ऐसा ख़ास दिया हुआ नहीं होता है। इसमें भी बस नॉर्मल गाइडलाइंस दी हुई हैं।
इसके पार्ट्स का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, किस तरह से ओपन करना है और कौन-कौन से पार्ट्स इसमें हैं। तो इसे फ़िलहाल हम हटा देते हैं, इसका हमें कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम अपनी मेन जो यूनिट है, हमारी मशीन जो है हमारी, अब हम उसे बाहर निकालते हैं। तो ये एक ऑरेंज कलर में है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है, ऑरेंज एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन। और ये इसका विस्कोसिटी कप है, ये मेज़र करने के लिए इसे काम में आता है ताकि आप जो यूज़ कर रहे हैं, जो फ्लूइड यूज़ कर रहे हैं या जो भी पेंट आप यूज़ कर रहे हैं वो इतना ज़्यादा डेंस नहीं हो कि इसके अंदर से निकल नहीं पाए। ये बात हमेशा आप याद रखिएगा कि वो इतना स्मूथ हो या इतना थिन हो कि ये इसके अंदर से इसकी जो मेज़रमेंट दी हुई है वो आप इसकी गाइडलाइन में जब आप पढ़ेंगे तो लगभग ओवरऑल जो एवरेज है वो लगभग तीस सेकंड का है। तीस सेकंड के अंदर इस कप में से पूरा जो फ्लूइड है वो निकल जाए। तो लिक्विड इतना डेंस नहीं हो, ना ही इतना पतला हो। पतला तो खैर इसमें चल जाएगा, लेकिन डेंस इतना नहीं हो कि वो तीस सेकंड के बाद भी अगर नहीं निकल पा रहा है इसमें से पूरी तरह से, तो आप उसे थोड़ा डाइल्यूट कर लीजिए, वरना ये जो मशीन है ये ख़राब हो सकती है। और इसका जो वायर है ये काफ़ी बड़ा है, लगभग ये दो मीटर के लगभग केबल है इसकी। और हाथ में उठाने के बाद ऊपर की तरफ जो है ये इसका स्विच ऑन ऑफ दिया हुआ है। और इसका जो वेट है वो लगभग आधी किलो के लगभग 500 ग्राम्स के लगभग है। और इसका जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अच्छा है। जो इसका वेट आ रहा है वो लगभग मेरे हाथ के सेंटर में ही आ रहा है, एक तरफ को झुकता हुआ या एक तरफ को ज़्यादा वेटेज नहीं है, बिल्कुल सेंटर में है। तो ये काम करने में काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी। और इसके जो हैंडल पे ग्रिप दी गई है वो रबराइज्ड ग्रिप दी गई है ताकि आपको उठाने में या यूज़ करने में ये स्लिपरी नहीं रहे और एक अच्छी ग्रिप आपको मिल सके। और ये जो साइड में है ये ब्रांड की लेबलिंग करी गई है, जिसमें क्यूआर कोड वगैरह और इसका मेड इन चाइना प्रोडक्ट लिखा हुआ है। और बाकी जो स्पेसिफिकेशंस हैं वही सारे दिए हुए हैं। और ये आगे की तरफ जो है इसका ये नोज़ल है और ये नोज़ल कवर है। इसमें ये आगे को जो है इसका फ़्लो चेंजर लगा हुआ है, जिससे आप इसे एडजस्ट करके हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल या राउंड शेप में जो इसका स्प्रे है उसको फोकस कर सकते हैं। और ये नीचे इसका लिक्विड कंटेनर दिया हुआ है, जिसमें आप लगभग 800 एम एल के लगभग आप अपना जो लिक्विड है उसे स्टोर कर सकते हैं। तो फ़िलहाल जो है हम इसका जो नोज़ल है उसे वापस कवर को इसके फ़िक्स कर देते हैं।
अब जो है मैं इसको जो स्पीड है आपको वो उसकी दिखाता हूँ, एयर फ्लो कैसा है। पहले हम इसको जो इसका पावर कॉर्ड है उसे लगा देते हैं, उसके बाद मैं इसे ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो इसका जो एयर फ्लो है वो काफ़ी तेज़ है, साढ़े चार सौ वाट की मोटर के हिसाब से। और इसमें एक अच्छी बात यह है कि इसका जो स्विच है उसे एक प्लास्टिक से कवर करा गया है, जिससे आपको लिक्विड वगैरह की छींटें आने पर भी आपको कोई शॉक नहीं लगेगा। और ये इसके ट्रिगर के पास जो एक स्क्रू लगा हुआ है वो इसका जो फ्लो है उसे कंट्रोल करने के लिए दिया गया है, उसे आप एडजस्ट कर सकते हैं ज़्यादा या कम करके। और ये इसके जो फ्लूइड कंटेनर है इसके नीचे ये जो इसका लिक्विड को जो कलेक्ट करने का पाइप है वो दिया हुआ है, उसे हम अलग निकाल लेते हैं। और इसमें एक फ़िल्टर करने के लिए, ताकि कोई मोटी चीज़ या वैसा कोई पार्टिकल जो है वो अंदर नहीं जाके मशीन को, नोज़ल को बंद कर सके और वो ख़राब होने से बचाने के लिए इसमें ये एक स्पंज टाइप का एक फ़िल्टर लगाया गया है। और इसका जो ये पाइप है ये आप देख रहे हैं एक तरह से बेंड करा हुआ है आगे की तरफ से। तो इसका फ़ायदा ये है कि जब भी आप कभी इसे पेंट करेंगे तो आप ऊपर की तरफ को अगर इसे बेंड करते हैं तो जो आपका मशीन है वो थोड़ी टेढ़ी हो जाती है, टिल्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से जो आपका फ्लूइड है वो एक तरफ को साइड में आ जाता है। तो ये बैंड होने की वजह से उस तरफ को आप जिधर को भी इसे आगे की तरफ हो तो आगे की तरफ को कलेक्ट कर लेगा वो जितना भी आपका लिक्विड बचा हुआ होगा। और अगर पीछे को कर रहे हैं तो इसे आप पीछे घुमा सकते हैं बैंड वाली साइड को, तो उससे भी वो दूसरी साइड का अगर आप करेंगे तो उस साइड से भी कलेक्ट हो जाएगा। तो ये काफ़ी एक अच्छी बात है, सिर्फ इसमें सीधा सीधा करके पाइप नहीं दिया गया है।
तो इस मशीन के जितने भी स्पेसिफिकेशंस थे वो मैं आपको बता चुका हूँ। अब एक जो है इसका जो निडल है, जो इसका नोज़ल साफ़ करने के लिए दी जाती है, वो इसके जो यूज़र मैनुअल है उसके पीछे दी हुई है। इससे आप इसका जो नोज़ल है, आप इसका काम होने के बाद जितने भी आपका, आप इसे पूरी तरह से साफ़ करने के लिए आप इससे उसे साफ़ कर सकते हैं नोज़ल वगैरह को, अगर कोई चीज़ आ जाती है या कभी ये ड्राई होकर सूख जाता है। तो ये unboxing वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम इसका टीयर डाउन और इसका रिव्यू करेंगे। तब तक के लिए take care and thanks for watching.